हेलो फ्रेंज व्लक्म बेख मैं यूट्व चैनल, आप लोग कैसे है, I hope अप लोग अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ, तो आज हम लोग आए है, एक स्टाप का अच्छी की अन्न प्रेशनता में तो मैं जहां पे लाइब्रिय Vas काम करती हूं वहां पर एक स्टाफ है लेडी स्टाफ उसकी बेटी की आज अन्य प्रेशन नहें तो यह है जो मिदनापूर का के राने चोटी में एक लॉज में हम लोगों को बुलाया गया था तो यह जिस लॉज में उन लोग एरेंज किये थे उस लॉज का कुछ नजारा है तो उपर में यहां पर देखिए इस तरह सा सजाया गया है और नीचे सब पाटी हो रहा है मतलब लंच पाटी हो रहा है और उसके बाद यह नीचे का नजारा है देखिए अभी पूरा भरे हैं सब खा रहे हैं इन लोग आने के बाद हम लोग खाएंगे तो आने के टाइम म हम लोग यहीं पर खड़े हैं तो हम लोग को जोर से भूख लग रही है लकिन यहां पर जब तक खाली नहीं होगा तब तक नहीं खा पाएंगे और बच्चे को जो गिफ्ट तना वो दे दी हो बच्चे बहुत ही रो रही थी उसकी वेटी और अभी सो गई है उसको गोदी कर चोले जो काबुली चना का सबजी यह है दाल अलू पटल की सबजी यह है दही मचली और पांपलेट मचली था चीकेन यह पर चटनी यह है पनीर और दो टाइप का यह मिठाई था वास अज का मेनो कुछ इस तरह इसा तो पहले दीखिए सब उड़ जाने के बाद नया पैटी का थोड़ा से डिफरेंट हो गया उसके बाद हम लोगो प्लेट और टीश्यू पर दिया गए उसके बाद मेनु कर्ड तो मेनो कर्ड में बैंगोली में लिखा हुआ है कुछ पूछ थोड़ा सा पढ़ पाई और कुछ तो नहीं पढ़ पाई आपको पता है बेंगो है तो फास्ट टाइम मतलब फास्ट टाइम तो नहीं हाँ मैं जितना बार भी बेंगल में खाई उस तरह सा बारी बारी से कुछ दिया जाता है उसके बाद ये आ गया है सलाद उसके बाद ये है कसुंदी की चटनी हम लोग कसुंदी की चटनी लगा लगा के सलाद खा रहे थ क्रिश्पी क्रिश्पी गरम ही था तो यह देखिए यह कितना सुन्दर है उसके बाद यह आ गया है पलाव तो पलाव के बाद अभी आ गया है कबली चना की सबजी बस में इतना ही रेशिपी का वीडियो बनाई हूँ उसके बाद में खाना खा लग गई खाना खाने के बाद सब के साथ यह दिखिए ग्रूप में हम लोग फोटो किंचे तो चलिए आज के ब्लोग को यह पेंड करते ह है आई हो पाज के बलोग आप सब को पसना है तेक लाइज रूट कर देजेगा